मेरे प्यारे परिवार जनो जन चेतना को वो व्यापक रूप क्याग और तपस्या का वो व्यापक रूप जन जन के अंदर एक नए विश्वाद जगाने वाला वत्वल आखिर कर 1947 में देश आजाद हुआ हजार साल की गुलामी में संजोय हुए सपने देश वाद्चिये पूरे करते हुए देखे साथियों मैं हजार साल पहले की बात इसलिए कह रहा हूँ मैं देख रहा हूँ फिर एक मार देश के सामने एक मोका आया है इस ऐसे कालखन में हम जी रहे हैं ऐसे कालखन में हमने प्रवेश किया है और यह हमारा सवभाग्य है कि भारत के ऐसे अम्रित काल में यह अम्रित काल का पहला वर्ष है या तो हम जवानी में जी रहे हैं या हम माभारती की गोद में जन्म ले चुके हैं और यह कालखन मेरे शब्द लिख करके रखे मेरे प्यारे प्यरिवार जनों इस कालखन में जो हम करेंगे जो कदम उठाएंगे जितना त्याग करेंगे तपस्या करेंगे सर्वजिन हिताएं सर्वजिन सुखाएं एक के बाद एक ठैसले लेंगे आने वाले एक हजार साल का देश का स्वननिम इतिहास उससे अंकुरित होने वाला है इस कालखन में होने वाली घटनाएं आगामी एक हजार साल के लिए इसका प्रभाव पैदा करने वाली है गुलामी की मानसिक्ता से बाहर निकला हुआ देश पंच प्राण को समर्पित हो करके एक नए आत्म विश्वास के साथ आज आगे बढ़ रहा है नए संकल्पों को सिद्ध करने के लिए वो जी जान से जुड़ रहा है मेरी भारत मा था जो कभी उर्जा का सामर्थ था लेकिन राख के धेर में दबी पड़ी थी वो भारत मा एक सो चालिस करोर देश वाच्वों के पुरसार थे उनकी चेतना से उनकी उर्जा से फिर एक बार जागरत हो चुकी है माबारती जागरत हो चुकी है और मैं साथ देख रहा हूं दोस्तों यही काल घंडे पिजने नव दस साल हमने अनुबह किया है विश्व भर में भारत की चेतना के प्रती भारत के सामर्थ पती एक नया आकर्षन नया विश्वास नई आशा प्यादा हुई है और यह प्रकाश पुंज जो भारत से उठा है वो विश्व को उसमें अपने लिए जोती नजर आ रही है विश्व को एक नया विश्वास प्यादा हो रहा है हमारा सौभाग्य है कुछ ऐसी चीजें हमारे पास हैं तो हमारे पूर्वजों ने हमें विराशत में दी है और वर्त्मान कारखन ने गड़ी है आज हमारे पास देमोग्राफी है आज हमारे पास देमोक्रेसी है आज हमारे पास डाइवर्सिटी है डेमोग्राफी डेमोक्रेसी और डाइवर्सिटी की ये त्रिमेरी भारत के हर सपने को साकेर करने का सामर्थ रखी आज पुरे बिश्व में वहाँ देशों की उम्रत धल रही डलाओ पर है तब भारत योवान की तरफ उर्जावान होकर के बढ़ रहा है कितने बड़े गवरों का कालखंड है कि आज तीस साल की कम आयू की जन संख्या दुनिया में सरवाधी कहीं है तो ये मेरे भारत मा की गोद में है ये मेरे देश में है और तीस साल से कम उमर की नवजवान हो मेरे देश के पास हो कोटी-कोटी भुजाएं हो कोटी-कोटी मस्तिस कहो कोटी-कोटी सपने कोटी-कोटी संकल कहो तो भाई यो भेनो मेरे प्येप परिवार जनो हम इच्छित प्रणाम प्राप्त करके रह सकते हैं इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर